हलो फ्रेंड्स, आइम कजिन चौदरी, हमारे Learn By Watch चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तो अपने पिछले वीडियो मैंने आपको बताया था कि किस तरह से हम टेक्स्ट एट करते हैं अपने स्टोरी बोर्ड में अपने आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ कि किस तरह से हम अपने स्टोरी बोर्ड में बैक्ग्राउंड देते हैं तो चलिए दोस्तो हम स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो देखिए अभी हमारे स्टोरी बोर्ड का बैक्ग्राउंड वाइट है अगर हमें इसका background change करना है तो हमें आना होगा यहां backgrounds में जब आप इस पे click करेंगे तो देखिए आपके सामने यह options खुल कर आएं कुछ backgrounds की इन में आपको देखिए इस type का background मिल रहा है यह मिल रहा है एक ऐसा मिल रहा है and एक यह मिल रहा है and बाकी यह है यह है and यह है तो आपको यह 8 option मिल रहा है backgrounds में जो आप अपने storyboard में use कर सकते हैं जैसे कि अभी मैं यह वाला select करती हूं and यहां से ok करती हूं तो देखिए अब हमारे storyboard का background change हो गया, अभी white था अब यह हो गया है and देखिए जब आप इसमें दुबारा जाएंगे background में तो आप यहां से अपने background को soft vignette और hard vignette में रख सकते हैं जैसे कि soft में मैं रखती हूं and ok करती हूं तो आप देखिए यह इस तरीके से हो जाएगा and अगर मैं hard को select करती हूं तो देखिए इस तरीके से तो आप ऐसे भी रख सकते हैं बट मैं अभी no vignette पर select करती हूं and ok करती हूं तो देखिए इस तरीके से आप background यूज कर सकते हैं अलग-अलग type के अपने storyboard में and उनको यहां से इन पर जाके change भी कर सकते हैं and आप, यहां से देखिए white की जगा कोई और color भी दे सकते हैं अपने background को जैसकि मैं अंदर जाती हूं यहां और आप देखिए, यहां पर इतने सारे color available हैं आप इन मेंसे कोई भी color select करके अपने background को वो color भी दे सकते हैं तो इस तरीके से अगर आपको वाइट नी रखना है, कोई और कलर रखना है, तो आप यहां से वह चेंज कर सकते हैं, तो मैं अभी वाइटी कर देती हूं, and okay करती हूं, तो दोस्तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, अब मिलूंगे आपसे अपने अगले वीडियो में, जहां पर मैं आपको बताऊँगी कि किस तरीके से हम चार सेड करते हैं वीडियो स्क्राइब के स्टोरी बोर्ड में तो मिलते हैं आप से अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू